Hello dear students, welcome to ATP Star, the super learning platform. कैसे हो guys? Hoping that all of you are well and taking care of yourself. Myself Vineet Khatri और आज का ये सेशन आप सभी फ्यूचर डॉक्टर्स के लिए बहुत अहम है, बहुत अमेजिंग होने वाला है। आज हम बात करने वाले हैं chemistry के बारे में कि chemistry में आप सभी 160 प्लस का जो एक हमारा एस्पिरेशनल स्कोर होता है वो किस तरीके से हम प्रैक्टिकली अचीव कर सकते हैं। पहली चीज़, प्रिपरेशन में ये स्कोर अचीव करने के लिए हमें बहुत अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करनी पड़ती है, फोर्स को सही डायरेक्शन में लगाना पड़ता है। तो अभी जो हमारे पास समय बचा है उस समय हमें क्या-क्या करना चाहिए ताकि हम मैक्सिमम जो भी आपका स्कोर अभी टेस्ट में आता है, मान लीजिए chemistry में आप स्कोर कर पा रहे हैं 100, 120, 80, व्हाटएवर, इस वीडियो को देखने के बाद गारंटीड है आपका स्कोर इंप्रूव हो सकता है अगर आप सारे पॉइंट्स अप्लाई करो। तो साथ में कॉपी पेन लेके बैठो और जो जो पॉइंट्स आपको इंपॉर्टेंट लगे उनको आप नोट जरूर करो, ठीक है, क्योंकि सिर्फ वीडियो देखने से काम नहीं चलता। बहुत सारे स्ट्रेटेजी वीडियोस आते हैं, सिर्फ देखते रहने से कुछ नहीं होगा। ये strategy video is very important for all of you, तो इसको आपको प्रॉपरली फॉलो करना है। ओके गाइज, तो देखिए सबसे पहली बात मैं आप सभी को बताऊंगा वो होती है टाइम बाउंड प्रैक्टिस। अगर हम प्रैक्टिस टाइम बाउंड करते हैं, ठीक है, यानी भाई एक घंटे में 45 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हो आप, एक घंटे में 50 क्वेश्चन करने की प्रैक्टिस कर रहे हो, अगर लगातार टाइम बाउंड प्रैक्टिस करते हो तो इससे क्या होता है, इससे हमारा एग्जाम टेम्परामेंट, एग्जामिनेशन टेम्परामेंट बढ़ता है और जो हम गलती करते हैं ना, सिली मिस्टेक्स करने की जो हमारी आदत होती है, वो सिली मिस्टेक्स हमारी कम होती जाती है, ठीक है। क्या कोई ऐसा सोर्स है जहां पे आप free of cost unlimited time bound practice कर सकते हो? हाँ है, और बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये नहीं पता है, तो मैं आप सभी को बता देता हूं कि नीचे ATP star ऐप का लिंक दिया हुआ है, वहां से ATP star ऐप को डाउनलोड करें और वहां पे there is a section जिसको बोलते हैं प्रैक्टिस। वहां पे आप किसी भी चैप्टर का, किसी भी चैप्टर का टेस्ट बना सकते हो खुद से, ड्यूरेशन भी सेट कर सकते हो और उसके हिसाब से अनलिमिटेड प्रैक्टिस कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट ये अवेलेबल है। इसका यूज आप सभी को जरूर करना है। और याद रखिए जो क्वेश्चंस लिए हुए हैं वो रेलेवेंट क्वेश्चन है, यानी neet लेवल के क्वेश्चन है, ऐसा नहीं कि उसमें एडवांस लेवल के क्वेश्चन डाल दिए या जेईई मेन लेवल के क्वेश्चन डाल दिए, ठीक है, तो उसमें neet लेवल के क्वेश्चन है जिससे आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो पाएगी। ओके, अगली चीज जो आपको ध्यान रखना है वो ये रखना है कि आप सभी को पता होता है, सब लोग लाइक, neet आते ही एनसीईआरटी एनसीईआरटी चिल्लाते हैं कि भाई एनसीईआरटी करनी चाहिए, सभी को पता है, लेकिन दिक्कत कहाँ आती है, एनसीईआरटी सिंपली अगर हम पढ़ते हैं तो बोरिंग बहुत बार हो जाती है और uh, याद नहीं रहते बहुत सारे फैक्ट्स उससे रिलेटेड, जैसे इनऑर्गेनिक chemistry है तो याद नहीं रहता। तो हम अपन इंडिविजुअली बात करने वाले हैं कि physical chemistry में, ऑर्गेनिक chemistry में, इनऑर्गेनिक chemistry में क्या-क्या अप्रोच हमारी होनी चाहिए, ठीक है ना। एंड तक बने रहेगा, देखते हैं एंड तक कौन-कौन सर्वाइव करता है, ठीक है, <laughs> बहुत मजा आएगा। सो, देखो यार, अगर हम बात करते हैं physical chemistry की सबसे पहले, तो physical chemistry में बहुत सारे जो neet aspirants हैं वो कैलकुलेशंस में गलतियां करते हैं, यानी छोटे-छोटे बहुत सारे क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं और सबसे बड़ी बात एंड तक सॉल्व करने हैं, यानी पूरा आंसर निकालना है, ठीक है। तो कैलकुलेशन वाली गलती हो जाती है और उसके अलावा physical chemistry में स्टूडेंट डर जाते हैं, ठीक है। तो आपको एलिमेंट्री क्वेश्चन करने हैं, है ना, समझना है पहले कंसेप्ट्स को अंडरस्टैंड करना है कि भाई जैसे for example states of matter है, रियल गैस है, ठीक है, आइडियल गैस है, उनकी इक्वेशंस किस तरीके से आई, यानी यहाँ पे मतलब जो डेरिवेशन होती है, बेसिक डेरिवेशन की कोई भी चीज क्यों आ रही है उस पर ध्यान दीजिए।
यानी हर एक चीज़ के अगर वाई पे आप ध्यान रखोगे तो आपको याद रखना आसान हो जाएगा। जैसे कि बहुत सारे फॉर्मूला होते हैं तरह तरह के, physical chemistry में भी होते हैं, ठीक है ना, physical chemistry में ही सबसे ज़्यादा होते हैं। तो ये जो फॉर्मूलाज होते हैं ये हम भूल जाते हैं कई बार, लेकिन अगर उनका रीजन आपको पता है, अगर उसका रीजन आपको पता है तो आपको फॉर्मूला याद करने में दिक्कत नहीं आएगी। जैसे कि इक्विलिब्रियम है, मतलब कोई भी चीज पढ़ो तो समझ के पढ़ो, समझ के पढ़ोगे तो इन फॉर्मूलाज को पहले समझे और फॉर्मूलों को अप्लाई करने के लिए छोटे-छोटे बहुत सारे क्वेश्चंस कीजिए, बहुत सारे क्वेश्चंस कीजिए, ठीक है ना। प्रैक्टिस करने के लिए एक किताब है, ठीक है ना, आप उसको यूज कर सकते हो, वो है एनसीईआरटी गेरअप। बहुत सोच समझ के हम लोगों ने उसको डिजाइन किया है, तो एनसीईआरटी गेरअप chemistry उस किताब का आप यूज कर सकते हो, जिसमें लाइन टू लाइन एनसीईआरटी आप साथ में पढ़ो और पढ़ने के साथ साथ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो। उस that is one of the best way of doing NCERT, क्योंकि एनसीईआरटी ऐसे पढ़ते रहने से काम नहीं चलता, जब तक क्वेश्चंस नहीं करोगे तब तक काम नहीं चलेगा, ठीक है ना। उसके अलावा नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं ऑर्गेनिक chemistry में, तो ऑर्गेनिक chemistry में क्या होता है, स्टूडेंट्स बड़े परेशान हो जाते हैं, सर रिएजेंट का फंक्शन याद नहीं रहता, ये याद नहीं रहता, वो नहीं याद रहता। भाई सबसे पहले ऑर्गेनिक chemistry को समझो। आईयूपीएसी बहुत डीप में करने की जरूरत नहीं है, आईयूपीएसी प्योरली एनसीईआरटी लेवल तक कर लिया काफी है। अब बचा जीओसी एंड आइसोमेरिज्म, ठीक है। जीओसी आइसोमेरिज्म में भी अगर हम बात करें तो प्योरली एनसीईआरटी से क्वेश्चन आते हैं, लेकिन समझना बहुत जरूरी है। जैसे कि फॉर एग्जांपल रेजोनेंस हो रहा है या एरोमेटिसिटी आ रही है या उसके अलावा ऑप्टिकल एक्टिविटी आ रही है, कोई भी कंसेप्ट है आपको उसका रीजन पता होना चाहिए। याद रखिए मेरे सारे वीडियोस ऑर्गेनिक chemistry के यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, ठीक है ना। उसके अलावा फिजिकल के कम अवेलेबल है, लेकिन इनऑर्गेनिक के भी सिग्निफिकेंट अवेलेबल है। वहां से आप डिफरेंट कंसेप्ट्स के डिफरेंट कंसेप्ट्स के छोटे-छोटे वीडियोस आपको मिल जाएंगे, जिसमें बहुत ही कम समय में आप चीजें सही कर सकते हो। ओके, तो ये बात हो गई यहाँ पे। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इनऑर्गेनिक chemistry की बात अभी करते हैं। उससे पहले ऑर्गेनिक chemistry में एक बहुत अच्छा तरीका होता है, वो होता है ऑर्गेनिक कन्वर्जेंस। अगर आप ऑर्गेनिक कन्वर्जेंस करते हैं सो उससे क्या होता है, दिमाग चलना शुरू हो जाता है। एनसीईआरटी के पीछे भी ऑर्गेनिक कन्वर्जेंस दिए हैं और भी बुक्स में, बोर्ड लेवल की बुक्स में बहुत कन्वर्जेंस आपको मिल जाएंगे। कन्वर्जेंस की प्रैक्टिस जितनी ज्यादा करोगे उतना दिमाग चलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि organic conversion is like a puzzle, puzzle की तरह होता है जो आपसे पूछता है कि बताओ ये कैसे बनेगा, तो आपके दिमाग में रिएजेंट आएंगे, अच्छा ये रिएजेंट ऑक्सीडाइज करता है, ये ऐसा करता है, ये ऐसा करता है, ठीक है। तो उससे बहुत बढ़िया बढ़िया तैयारी हो जाती है। तो ऑर्गेनिक chemistry के लिए कन्वर्जेंस और अंडरस्टैंडिंग द रिएक्शंस। अगली चीज, आप अपने नोट्स जरूर बनाओ। जब जहां पे भी पढ़ते हो, atp star में पढ़ते हो या कहीं पे भी आप पढ़ते हो, आप अपने नोट्स जरूर बनाओ। किसी और के नोट्स पे डिपेंडेंट मत हो, क्योंकि बहुत सारी ऐसी रिएक्शंस हैं जो पहले neet में आती थी, पहले वो आ जाती थी, लेकिन अब वो नहीं आती हैं। तो पुरानी रिएक्शंस पे या आउट ऑफ सिलेबस पे आपको कतई नहीं जाना है। जैसे कि मैं आपको बताऊं, पहले रिएक्शंस जैसे क्लेजन, डाइकमैन, डील्स एल्डर, बहुत सारी ऐसी रिएक्शन थी जिनसे क्वेश्चंस आ जाते थे और आउट ऑफ सिलेबस चीजें भी neet में आती थी। अब वो बहुत कम हो चुकी हैं, तो उस पर अपन को फोकस नहीं करना है। अगर हम बात करें इनऑर्गेनिक chemistry की, इनऑर्गेनिक chemistry में तो फंडामेंटल चैप्टर्स पहले आने चाहिए, वो है हमारा कौन कौन सा, हाँ एक तो है पीरियोडिक प्रॉपर्टीज और उसके अलावा हमारा क्या है, केमिकल बॉन्डिंग। अगर हमें पीरियोडिक प्रॉपर्टीज, केमिकल बॉन्डिंग ढंग से आता है, ठीक है, ढंग से आता मतलब एनसीईआरटी लेवल का अच्छे से आता है, अपने को पता है कि भाई पीरियोडिक प्रॉपर्टीज में जो सारी प्रॉपर्टीज होती हैं वो कैसे वेरी करती हैं, ठीक है। इसमें हिस्ट्री वाला पार्ट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। केमिकल बॉन्डिंग में हाइब्रिडाइजेशन, फैजान्स रूल, ठीक है, शेप वगैरह, इन सबसे डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाते हैं। ये सब आने के बाद अब ब्लॉक केमिस्ट्री में स्टूडेंट बड़ा डर जाता है कि ब्लॉक केमिस्ट्री कैसे करें। तो मैं वही बता रहा हूं, आप एनसीईआरटी गेयरअप को साथ में लें, एनसीईआरटी पढ़ें और एनसीईआरटी पढ़ने के साथ साथ पढ़ने के साथ साथ क्या करना है, क्वेश्चन सॉल्व करना है। जितने क्वेश्चंस करोगे उतना काम बढ़िया हो जाएगा। अगली चीज है वो है रिवीजन। रिवीजन आपको रेगुलरली करनी पड़ेगी। क्या होता है कि एवरी डे हम टाइम स्पेंड करते हैं, जैसे मान लो तीन घंटे हम केमिस्ट्री को दे रहे हैं या फोर आवर्स हम केमिस्ट्री को दे रहे हैं, ठीक है। एक वीडियो मैंने बनाया था जिसमें मैंने आपको पूरा टाइम टेबल बताया था कि किस तरह से पढ़ना है। ऊपर आई जो सेक्शन है वहां पे आप देख सकते हैं, ठीक है ना, कि वो वीडियो कौन सा है, ओके। तो वहां पे मैंने पूरी डिटेल स्ट्रेटेजी बता रखी है, स्टडी प्लान स्टूडेंट्स को बता रखा है। तो हम कहना क्या चाहते हैं कि आपको रिवीजन रेगुलर करना होगा। अगर रिवीजन आप रेगुलर नहीं करोगे तो भाई कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, भूलते जाएंगे, ठीक है। तो ये पार्ट आपको एवरीडे केमिस्ट्री में लेके आना है कि कुछ समय आप अपने पुराने नोट्स रिवाइज कर रहे हो और प्रैक्टिस के थ्रू भी रिवीजन होती है, है ना। तो रेगुलर प्रैक्टिस ये हो गया। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस एनी how सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं। Previous year questions are always the best और रेलेवेंट रखना है और बेसिक चैप्टर्स पे पहले कमांड आ जाएगी, अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी तो सब कुछ आसान हो जाएगा। कुछ स्टूडेंट्स जिनके neet में स्कोर स्टक हो जाते हैं वो इसलिए हो जाते हैं उनके बेसिक्स सही नहीं होते। अगर क्वांटम नंबर नहीं आएंगे तो पीरियोडिक नहीं आएगा, पीरियोडिक नहीं आएगा तो केमिकल बॉन्डिंग नहीं आएगा, केमिकल बॉन्डिंग नहीं आएगा तो पूरी इनऑर्गेनिक नहीं आएगी। सिमिलरली ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का भी यही खेल होता है, ठीक है। सो गाइस आज मैं आपको यही बताना चाह रहा था सारी चीजें। बाकी टाइम बाउंड प्रैक्टिस के लिए ATP star ऐप को अभी कभी आप जरूर डाउनलोड करें, नीचे लिंक दिया हुआ है, उसका फायदा उठाएं। Completely free of cost resource है ये प्रैक्टिस वाला। और बाकी कोई भी आपकी क्वेरी है वो कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताएं, ठीक है ना। और जो अब तक सर्वाइव किया है वो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा कि उसको नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पे चाहिए। चलिए guys, I wish you all the best on the behalf of team ATP star. Love you all.